मित्रों, हैरानी होती है ना कि एक गुड़ का टुकड़ा कैसे डेढ़ करोड़ रुपए बना सकता है एक साल के अंदर। जब हमने इसके बारे में जाना, समझा कि ये कैसे काम करता है तो सामने निकल के आया F T M model.
Busy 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 busy.
Jaggery market 2021 तक 48.7 बिलियन डॉलर का था और जिस तेजी से ये ग्रो हो रहा है 107 बिलियन डॉलर्स का ये हो जाएगा 2027 तक। इसकी मार्केट इंक्रीज का एक बड़ा रीजन ये भी है कि लोग सस्टेनेबल और हेल्थ कॉन्शियस बनते जा रहे हैं। इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री की माने तो 70 प्रतिशत लोग जैगरी को मेडिकल शुगर के नाम से जानते हैं और अगर इस डेटा के हिसाब से चला जाए तो 36 परसेंट अप्रोक्स लोग जो है स्विच करते हैं शुगर से जैगरी की तरफ, जो कि एक का अनरिफाइंड नेचर जो शुगर से बिल्कुल अलग है, इतना खास और प्रेफरेबल चॉइस बनाता है यंग इंडिया के अंदर। गुड़ का कंजम्पशन हमें दोनों ही गांव और शहरों में देखा जा सकता है और ये एकमात्र, सिर्फ एकमात्र ऑल्टरनेटिव है शुगर का जो इससे और ज्यादा वैल्यूएबल बनाता है। इसकी शेल्फ लाइफ कम होने की वजह से जैगरी एक सीजनल प्रोडक्ट तो है ही, जब शुगर केन की खेती होती है तभी आपको जैगरी मिलता है और इसलिए एक स्कारसिटी भी पैदा होती है मार्केट के अंदर। अब इसका एग्जाम्पल हम गोल्ड से लगा सकते हैं। गोल्ड जितना ही मार्केट में कम होता है उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है। और ये सब चीजें ही काफी नहीं थी, जब आप गुड़ के स्नैक्स या गुड़ के प्रोडक्ट्स मार्केट में ढूंढने जाते हैं तो एक बहुत बड़ा चैलेंज देखने को मिलता है आपको। जिस स्नैक मार्केट में आज हेल्दी ऑप्शंस के रूप में टू यम जैसे ब्रांड पहले से ही बैठे हैं, वहां एक भी ऑप्शन जैगरी का ना होना सरप्राइज भी करता है। और यही रीजन है जैगर कैन इतना जल्दी और सक्सेसफुल हो रहा है। जैगर कैन 2021 में ये लॉन्च हुआ स्टार्टअप, जिसको आज हैंडल करते हैं नवनूर कौर, लुधियाना बेस्ड ये स्टार्टअप है। लेकिन हैरानी नहीं होनी चाहिए आपको कि 2021 में लॉन्च हुआ और 2022 तक ये इतना ज्यादा ग्रो कर चुके हैं। गुड़ का सही इस्तेमाल अपने घर के अलावा कोई नहीं कर सकता, लेकिन गुड़ का सही इस्तेमाल मार्केट में कैसे किया जाता है ये इन्होंने दर्शाया। हेल्दी स्नैक्स की इंडस्ट्री इस समय 60 बिलियन डॉलर्स को वर्थ करती है 2022 तक। लेकिन वो भी छोड़िए, अगर किसी को शुगर की आज तलब होती है तो वो शुगर के फूड्स ना खाकर जैगरी खाता है। तो यहाँ पर एक मांग ये भी बढ़ती है कि जैगरी जब स्नैक्स के रूप में लोगों को सर्व किया जाएगा तब उसकी डिमांड ऑटोमेटिकली ही बढ़ जाएगी। और शुगर फ्री मार्केट जैसे तैसे तेजी से बढ़ता जा रहा है और नवनूर कौर और कौशल सिंह ने भी इसको नोटिस किया। इन्होंने तीन तरीकों से अपने मार्केट को कैपिटलाइज भी किया। जहां लोग शुगर का सब्स्टिट्यूट खोज रहे थे, वहीं इन्होंने जैगरी पाउडर और जैगरी क्यूब्स को लॉन्च करके मार्केट में अपने इनिशियल मूव को अंजाम दिया। और उसके साथ साथ उन्होंने स्नैक्स को लॉन्च किया जो कि शुगर से नहीं जैगरी से बनाए जाते थे। कोकोनट जैगरी क्रम्स, आलमंड इलायची जैगरी क्रम्स, ग्रेनोला और पंपकिन सीड जैगरी। ये startup D to C business model का है, लेकिन इस्तेमाल करता है एफ टी एम मॉडल का। लेकिन आखिर ये एफ टी एम मॉडल है क्या? लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि डी टू सी मार्केट में रह के ये न केवल इंडिया में, दुबई, स्पेन और कनाडा में भी सर्व करते हैं। और इनके प्रोडक्ट्स कुछ इस तरीके से प्राइस किए गए हैं जहां पर हेल्दी ईटिंग अफोर्डेबल बनाई जा सके, क्योंकि ज्यादातर ये ओमनी चैनल फॉर्मेट पे काम करते हैं, यानी कि अपनी वेबसाइट, ऑफलाइन रिटेलर्स और ई कॉमर्स मार्केट प्लेसेस जैसे अमेज़न। इसके अलावा इन्होंने अपने फ्लैगशिप स्टोर्स को लॉन्च किया ऑफलाइन स्पेस के अंदर लुधियाना, चंडीगढ़ और पंचकुला में, जहां पर ये जैगरी प्रोडक्ट्स को स्नैक के रूप में सर्व करते हैं। तो बात आती है कि ये एफटीएम मॉडल का कैसे इस्तेमाल करते हैं, और यही इनकी USP भी है। एफटीएम मॉडल यानी फार्म टू Table मॉडल, जहां पर ये बहुत से शुगर केन फार्मर से जुड़े रहते हैं, जिन्हें हम एफपीओज भी कहते हैं। वह लोग इन्हें सीड्स प्रोवाइड करते हैं, फर्टिलाइजर्स प्रोवाइड करते हैं, टेक्निकल इनपुट्स देते हैं कि ऑर्गेनिक फार्मिंग को कैसे रिलेट किया जा सके, ताकि जो लॉस होता है शुगर केन के जूस में उसको मिनिमाइज किया जा सके, क्योंकि उससे जैगरी बननी होती है। और इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कुछ ऐसे काम करती है जहां पर फार्मर्स को एनकरेजमेंट मिलता है कि भैया वो अपनी प्रोसेसिंग यूनिट्स को अपने ही घरों में लगा सकते हैं, और यही इनके मार्केट में सक्सेसफुल होने का एक जरिया है। और दूसरा जरिया ये आता है कि ये उन लोगों को टारगेट करते हैं जो हेल्थ कॉन्शियस मिलेनियल्स हैं, यानी कि हमारा यूथ, और जो लोग सिर्फ बैठ के काम करते रहते हैं उनके लिए ये मार्केट अपॉर्चुनिटी लेके आए, जहां पर ग्लूटेन फ्री तो होता ही है, वीगन भी होता है, प्रोटीन रिच भी होता है, और आपको शुगर केमिकल से भी फ्रीली स्नैक्स प्रोडक्ट खाने को मिल जाते हैं। लेकिन एक और चीज है जो इसको खास बनाती है, जैगर केन उन कंपनीज में से एक है जो अपनी जैगरी को सोडियम बाइकार्बोनेट से क्लीन नहीं करती। बहुत सी कंपनीज इसको करती हैं ताकि वो लंबे समय तक स्टेबल रह सके मार्केट के अंदर वो जैगरी, लेकिन ये नेचुरल प्रोसेसेस से करते हैं, लेडी फिंगर का इस्तेमाल करके, यानी आपकी भिंडी का इस्तेमाल करते हैं, जो एक नेचुरल मेथड है अपनी जैगरी को बासी होने से बचाने का। तो लोगों के मन में ये क्यूरियोसिटी जगती है कि इन्होंने क्या मार्केटिंग का इस्तेमाल किया होगा, इनकी स्ट्रेटेजी क्या रही होगी जब ये पहली बार मार्केट में उतरे होंगे। जैगर केन ने अपनी पहली इनिशियल मार्केट जो थी वो सिर्फ अवेयरनेस के तौर पे फैलाई, जहां पर वो सिर्फ प्रोडक्ट टेस्टिंग मार्केटिंग पे फोकस करते हैं। यानी इसका मतलब ये भी है कि ये वर्ड ऑफ माउथ का एक तरीका है कि आपको मैं टेस्ट कराता हूं, आपको टेस्ट पसंद आता है तो आप और लीजिए। और इसका इनको एक बहुत अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिला, जहां पर 10 में से 7 लोग इनके प्रोडक्ट पे शिफ्ट कर गए, जहां पर शुगर कंजप्शन को वो कट डाउन करना चाहते थे। वैसे ही अगर एक फूड बिजनेस है या एक स्नैक बिजनेस है, उसके लिए सबसे बढ़िया यही रहता है कि आप एक वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग की तरफ इनिशियली जाएं, क्योंकि अगर आप बी टू बी की तरफ देखें, लोग ज्यादातर प्रमोट करते हैं अपनी वेबसाइट्स को डिजिटली ताकि उनका प्रोडक्ट लोगों तक पहुंच सके, लेकिन वहीं एक गैप ये भी रह जाता है कि लोग उसको यूज कैसे करेंगे सबसे पहले फ्री में, क्योंकि आपकी वेबसाइट तो उन तक पहुंच गई लेकिन उसका प्रोडक्ट अभी भी उस वेबसाइट पे ही है। तो जरूरी है कि लोगों तक पहले वो प्रोडक्ट पहुंचाया जाए, जो बहुत से स्नैक स्टार्टअप यही करते हैं। तो इस छोटी सी केस स्टडी में आपको क्या देखने को मिलता है कि ये क्यों ग्रो हुए इतना ज्यादा, जहां डेढ़ करोड़ रुपए ये एक साल के अंदर कमा सकते हैं। पहला एलिमेंट ऑफ कंजम्पशन, लोगों को पता है कि भैया जैगरी का यूज कितना इंपॉर्टेंट हो चुका है, शुगर को कट डाउन करना है, अपने आप को हेल्दी रखना है और स्नैक्स भी खाने हैं, तो उसके लिए जैगरी का कंजम्पशन आपको करना पड़ेगा। और यही एक एलिमेंट बनाता है इनके startup के अंदर भी कि लोग कंज्यूम करना चाहते हैं इन चीजों को। दूसरा पॉइंट ये आता है कि इन्होंने वर्ड ऑफ माउथ का इस्तेमाल किया, जहां पर बहुत से स्नैक startup इसे मिस आउट करते हैं। मैं आपको बता दूं, टू यम भी इसी Marketing Strategy के तहत अपने इनिशियल फेजेस में बूस्ट पे गया था, यानी वर्ड ऑफ माउथ। और तीसरा दोस्तों वैल्यूबिलिटी, जहां पर जैगरी शुगर का सिर्फ एकमात्र ऑल्टरनेटिव है, वो इसको और ज्यादा यूनिक और एक्साइटिंग बनाता है उन लोगों के लिए जो शुगरी फूड्स को ज्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि उन्हें सिर्फ एक हेल्दी ऑल्टरनेटिव इसी के रूप में मिल सकता है। और यही रीजन है स्नैक मार्केट का इतना ग्रो भी होना। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। बाकी लेफ्ट वाली वीडियो में शून्य रुपए से आप कौन सा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो और राइट वाली वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा और राइट वाली वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा कि एक तेईस साल के लड़के ने कैसे सौ करोड़ रुपए बनाए सिर्फ कंसल्टेंसी। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।